amethi raebareli और raebareli खास तौर से क्या प्रधानमंत्री चुनने जा रही है क्या? ये कौन सा कार्ड भूपेश बघेल ने खेला है कि raebareli के लोग पीएम चुनने वाले हैं?
बड़ी अच्छी बात है माया क्या नाम <clears throat> मानक भाई, जो आप कह रहे हैं, आप सवाल उठा रहे हैं, आप समाचार उठा रहे हैं, और प्रधानमंत्री जी हमारे इतने खलिहर हो गए हैं एकदम कि कभी rahul gandhi जी का भाषण सुनने लगते हैं, खटाखट खटाखट सटासट जवाब देने लगते हैं, कभी अखिलेश जी का भाषण सुनने लगते हैं, कभी उनको शहजादे कहने लगते हैं, और अब भूपेश जी का भी भाषण सुनने लगते हैं। अच्छी बात है, बढ़िया है, हमें ये डर अच्छा लग रहा है। amethi की जनता हो, चाहे raebareli की जनता हो, चाहे देश की जनता हो, एक चीज तय है कि 4 तारीख को प्रधानमंत्री बदलने जा रही है। प्रधानमंत्री हम लोग बदलने जा रहे हैं और हर पार्टी के नेता को अपने नेता को प्रधानमंत्री बनाने
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
का विशेष अधिकार है। मुझे भी, मैं भी कहूँगा श्री rahul gandhi जी प्रधानमंत्री बन रहे हैं, किशोर भाई कहेंगे श्री शरद पवार साहब प्रधानमंत्री बन सकते हैं, क्या नाम उद्धव shiv sena वाले कहेंगे श्री uddhav thackeray जी बन सकते हैं। इसमें दिक्कत क्या है?
हाँ,
हाँ, भारतीय जनता पार्टी में किसी की हैसियत, हिम्मत, हौसला नहीं है। हमारे पास तो हिम्मत भी है, हैसियत भी, हौसला भी, हम कह सकते हैं rahul gandhi जी भी बन सकते हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब भी बन सकते हैं।
आप नरेंद्र वर्मा को भूल गए, आपके साथी हैं नरेंद्र वर्मा, भाई वो भी तो चाहेंगे शरद पवार जी बन जाएँ।
बैठे हैं अजय भाई। ता, ता, नहीं, नहीं, मैं, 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 मैंने, मैंने तो कहा ना शरद साहब को, मैंने, मैंने तो कहा शरद साहब के लिए, मैंने तो नाम लिया शरद साहब का।
हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके।
हाँ हाँ, मैंने शरद साहब का भी नाम लिया, उद्धव जी का भी, तेजस्वी जी का भी, एम के स्टालिन साहब का भी, सब लोगों में प्रधानमंत्री बनने गुण है।
अच्छा, मैं सीधा पूछ लेता हूँ, मैं सीधा पूछ लेता हूँ।
हमारे यहाँ तो कई नेता
ओके, सवाल यह था, raebareli में जाकर यह प्रधानमंत्री कार्ड खेलने की जरूरत आखिर भूपेश बघेल को क्यों आ गई?
जी।
कहीं raebareli की लड़ाई टफ तो नहीं लग रही है कि उनको यह बोलना पड़ा कि आप एमपी नहीं पीएम चुन रहे हैं?
तो अग-, अग-, अगर हम ये बोले हैं तो narendra modi जी के पेट में क्यों दर्द हो रहा है? आपको दिक-, narendra modi जी को दिक्कत क्या है? हम अपने नेता को अब क्या नाम कहते हैं भाई वो प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री जी कहते हैं हमारे नेता को वो शहजादे हैं, हम कहते हैं हाँ हमारे शहजादे हैं, हमारे माँ बाप ने हमको शहजादों के तरीके से पाला है। आपके माँ बाप ने आपको शहजादे के तरीके से नहीं पाला, आपको मांगने वाले की तरीके से पाला है, आप अपने माता पिता से शिकायत करो। भाई हम तो चाहते हैं हमारा नेता प्रधानमंत्री बने, हमारा नेता akhilesh yadav जी है, वो प्रधानमंत्री भी क्या नाम समाजवादी पार्टी वाले कहें, क्यों नहीं कहेंगे? ये तो हर आदमी को विशेष अधिकार है, इसमें दिक्कत क्या है?
अच्छा ठीक है,
सबसे बड़ी चीज है प्रधानमंत्री के पेट में, भारतीय जनता पार्टी के पेट में दर्द आखिर क्यों हो रहा है? एक बात।
अच्छा ठीक है, हाँ हाँ।
दूसरी बात, प्रधानमंत्री जी के पास मुद्दों की कमी हो गई, प्रधानमंत्री जी के पास पिछले दस साल में अपना काम गिनाने की कमी हो गई, प्रधानमंत्री जी के पास वो जो गांव में नहीं महिलाएं होती हैं कि क्या नाम पड़ोसी के उसमें कान लगा के सुनती रहती, अरे भैया अपने घर का काम करो, बताओ दस साल में क्या किए हो, दो करोड़ रोजगार पर ईयर की बात कहे थे, किए हो कि नहीं किए हो, पंद्रह लाख देने की बात किए थे, बताओ किए हो कि नहीं किए हो, अग्निवीर जैसी समस्या दिए क्यों हो? हमारे राजस्थान का एक अग्निवीर शहीद हो गया, उसको शहीद का दर्जा नहीं मिल रहा है, उसको ऑफिशियल क्रिमेशन नहीं मिल रहा है। आप बताओ हमको, पहला शहीद है राजस्थान का तंवर।
आप भी कैसी बात करते हैं, ज्यादती करते हैं आप, ज्यादती करते हैं आप। आप कह रहे हैं कि हमारे भाषण सुन रहे हैं वो, फिर कहेंगे कि हमारे सवालों का जवाब नहीं देते।
क्या
कमाल करते हैं आप भी। अरे विरोधी विपक्षी अपने प्रतिद्वंद्वी का भाषण नहीं सुनेगा तो जवाब कैसे देगा?
सर? हाँ हाँ हाँ, यही बात है। वो भाष हमारे सवाल तो हम तो प्रधानमंत्री जी और लिख के दे रहे हैं कि भैया हमसे हम टाइम मांग रहे हैं आपसे, आप हमसे हमसे सवाल ले लो, हमारा घोषणा पत्र आप मिसकोट कर रहे हो, कहां मुगल लिखा है, कहां मुस्लिम लीग लिखा है, कहां मंगल सूत्र लिखा है, कहां दो भैंस में से एक भैंस हम चोरी कर लेंगे। हम तो कहते हैं चार तारीख को ससम्मान आपकी भैंस आपको वापस करेंगे, गाजे बाजे के साथ वापस करें, कहां लिखा है ये बता दो।
ठीक है, ओके,
लेकिन प्रधानमंत्री समय नहीं दे रहे हैं। हम लिख करके पूछ रहे हैं कि आओ प्रधानमंत्री जी आ, एक डिबेट हो जाए narendra modi जी, हम नहीं कह रहे, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा प्रधानमंत्री जी भाग गए, प्रधानमंत्री जी भाग गए, बिल्कुल पूरी तरह खटाखट सटासट पटापट भाग गए प्रधानमंत्री जी।
हाँ
आप देखो हमको, प्रधानमंत्री जी जब डिबेट करने से भाग रहे हैं तो चोरी से तो भाषण सुन रहे हैं। और प्रधानमंत्री के पास, भाई विपक्ष के नेता के पास टाइम है सुनने का, क्योंकि वो सत्ता नहीं चला रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री के पास वो बिल्कुल जी।
अच्छा ठीक है। एक आपकी भविष्यवाणी, एक आपकी इंटरनल रिपोर्ट थोड़ा सा बताइए। चार चरण के बाद आप कहां पर हैं और पांचवें चरण में क्या होने वाला है, क्या दावा है आपका?
देखिए देखिए मैं दो चीजें कहता हूं, मैं maharashtra का प्रभारी हूं, उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूं। इन दो जगहों पे आपको मैं एक जिम्मेवारी से बात कहता हूं, अजय भाई आज नहीं मानेंगे, मैं जानता हूं, और उनको मानना भी नहीं चाहिए, और जिस पार्टी में है उसके स्वामी भक्त रहेंगे। उत्तर प्रदेश और maharashtra भारतीय जनता पार्टी के लिए वाटरलू साबित हो रहा है। इस चीज को याद रखिएगा। जमीन बहुत गर्म है, बहुत तपती हुई है, प्रधानमंत्री जी उसकी तपिश महसूस कर रहे हैं, इसीलिए वो ठंडे ठंडे एसी के भाषण के जो मंच हैं उसमें जाकर के चोरी चोरी हमारे भाषण सुन रहे हैं, वरना 2019 में उन्होंने हमारा कोई भाषण नहीं सुना था, कोई बात को उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया था, हम रिस्पॉन्ड करते थे।
ओके
लेकिन आज प्रधानमंत्री जी नरे-, श्री rahul gandhi जी जो कह रहे हैं, जो कहलवाना चाह रहे हैं, Adani अंबानी कह दिया, काला धन, काला धन टेम्पो में बता दिया उन्होंने।
okay doctor Ajay Alok, okay Ajay Alok, Ajay Alok.